Hello student, today we are going to discuss logarithmic differentiation. Okay, देखिए logarithmic differentiation क्या होता है। अभी तक बेसिक पढ़ा हम लोगों ने, चेन रूल पढ़ा, इम्प्लिसिट पढ़ा, पैरामेट्रिक पढ़ा। Now we are going to study logarithmic differentiation. Okay, तो आइए आप हम मिलकर पढ़ाई करते हैं। Please do subscribe my channel. मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मेरी हर एक बात आप तक पहुंचे। ओके, चलिए लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन है क्या, किस तरीके से करते हैं। तो इससे पहले एक फर्क है जो आपको जानना है। जैसे हमारे पास एक फॉर्मूला हम लोगों ने डिफरेंशिएशन में पढ़ा है बच्चों, d by dx x raise to the power n। ठीक है, ये डिफरेंशिएशन का फॉर्मूला है। इस फॉर्मूले का क्या क्या आंसर आता है भाई जब हम इसको करते हैं, क्या होता है, n x raise to the power n minus 1, यही तो होता है। D by dx of x raise to the power n अगर फॉर्मूला है तो इसका क्या, n x raise to the power n minus 1। अच्छा, इस फॉर्मूले को समझना है अच्छे से। x क्या है, x हमारा क्या होता है, वेरिएबल होता है। ठीक है, n हमारा क्या होता है, n क्या है हमारा, कोई नंबर, n कोई नंबर है। जैसे d by dx x raise to the power 2 है, ठीक है, तो क्या होता है, 2 आगे आ जाता है और x raise to the power 2 minus 1, 2x की पावर 1 यानी 2x, ये होता है। तो यहाँ पे क्या है, वेरिएबल है, वेरिएबल की पावर क्या है, नंबर, तो हमारा ये वाला फॉर्मूला लगता है। अच्छा बच्चों, अब यहीं पे लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन में जब हम काम करते हैं तो आप देख रहे होंगे ये जो क्वेश्चन लिखा है, if y is equal to x raise to the power x then find dy by dx। हमें dy by dx निकालना है और जब हमें क्या दिया है, y is equal to x की पावर x दिया है, मतलब जब कभी भी हमें वेरिएबल की पावर वेरिएबल दिया है, मतलब ये x क्या है हमारा, वेरिएबल है। ओके, और फिर जो इसके ऊपर पावर में लिखा है वो क्या है, वेरिएबल है, वो भी क्या है, एक वेरिएबल है। जब इस तरह के फंक्शंस दिए हो कि वेरिएबल की पावर वेरिएबल हो हमारे पास, जब कभी भी इस तरह के फंक्शंस दिए हो कि वेरिएबल की पावर वेरिएबल हो, तो वहां पे हम लोग लॉग का यूज करते हैं। ठीक है, और लॉग का यूज करते हैं और लॉग की कई सारी प्रॉपर्टीज जो कॉमन प्रॉपर्टीज हैं, log a to the power b, तो क्या हो जाएगा, b आगे आ जाता है, लॉग a हो जाता है। क्वेश्चंस में यूज होंगी, वहां मैं आपको बताता जाऊंगा। तो चलिए आइए आप हम मिलकर यूज शुरू करते हैं लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन। इस फर्स्ट क्वेश्चन को हम लोग करेंगे, देखते हैं कैसे करते हैं।
Now we see that here कि हमारे पास y is equal to x raised to the power x है, वेरिएबल की पावर वेरिएबल है, तो हम क्या करेंगे, log को बोथ साइड इंप्लीमेंट करेंगे। तो हम क्या करते हैं, log y is equal to log x raised to the power x। Okay, यहाँ पे हमारे पास ये फॉर्मूला है, हम सब जानते हैं कि log a to the power b को हम b log a लिख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, log y x आगे आगे आ जाएगा, log x हो गया। क्लियर बात है। अब हमें सिंपल डिफरेंशिएशन करना है, dy by dx निकालना है। तो ऑपरेट करते हैं, d by dx log y, फिर यहाँ पे d by dx x log x, ठीक है। अच्छा चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए log है, log का इनपुट फंक्शन क्या है, ये क्या है log का y लिखा है यहाँ पे, इनपुट है, और ये क्या है, आउटपुट है। चेन रूल लग जाएगा। तो d by, यहाँ पे हमने लिखा log y dy, फिर dy by dx, फिर y का करेंगे, ठीक है भाई, समझ में आया ये बात। अब यहाँ देखिए ये फर्स्ट फंक्शन हो गया, ये सेकंड फंक्शन हो गया, प्रोडक्ट है दोनों फंक्शंस के बीच में, ठीक है, और x के फॉर्म में है अलग अलग, ठीक है। तो देखिए यहाँ लिखा x d by dx of log x, फिर बीच में प्लस का साइन, प्रोडक्ट रूल लग रहा है इसमें। देखिए यहाँ पे मैंने log x लिखा, dx by dx लिखा, क्लियर बात है। अच्छा इसको देखिए जब मैं सॉल्व करूंगा तो मैं यहाँ पे लिखता हूं इसको log y है, log input function y है, क्या मान लेंगे इसको दिमाग में, x मान लेंगे। log x का डिफरेंशिएशन 1 बाय x होता है, तो x की प्लेस पे क्या है, y है, 1 बाय y लिखा हमने, फिर dy by dx, फिर x log x का क्या होता है, 1 बाय x, 1 by x लिखा, plus log x d by dx 1 हो गया। क्लियर बात है। अच्छा बच्चों यहां से देखिए ये x से x क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। This will give you dy by dx 1 by y है, ठीक है, 1 प्लस log x, फिर dy by dx, ये y यहां मल्टीप्लाई कर देंगे, 1 प्लस log x, okay. फिर फाइनल आंसर में यहाँ पे y की वैल्यू पुट कर देंगे। Y की वैल्यू हमारे पास क्या है, x raised to the power x है, तो हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा dy by dx, y की प्लेस पे वैल्यू रखेंगे x raised to the power x 1 plus log x।
ओके बच्चों, बहुत ध्यान से इसको देखिए। लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन, जहां कहीं भी फंक्शन की पावर फंक्शन होगा वहां पे हम लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन का यूज करेंगे। दोनों में बोथ साइड लॉग को इम्पोज करेंगे, ठीक है। यहाँ लॉग लगा दिया, यहाँ लॉग लगा दिया, फिर लॉग की प्रॉपर्टीज का यूज करेंगे। बात समझ में आ रही है? ठीक है, बहुत अच्छे से फेयर आउट करिए, एक एक चीज को फेयर पे लिखिए, समझिए, ओके, नोट करिए। Now this question y is equal to 5x की पावर में क्या है 3 cos 2x, then find dy by dx। बच्चों x function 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 की पावर क्या है फंक्शन, हम क्या करेंगे log को इम्पोज करेंगे बोथ साइड। तो हम लोग लिखते हैं यहाँ पे, हमने लिखा log y log 5x raise to the power 3 cos 2x। Okay, फिर हमने लिखा log y 3 cos 2x जो है फंक्शन की पावर, ये क्या है log a to the power b, तो b आ गया जाता है। हमने लिखा 3 cos 2x log 5x, ठीक है, ये हो गया। अब सिंपल डिफरेंशिएशन करते हैं। तो जब डिफरेंशिएशन करेंगे तो ऑपरेटर हमने लगाया d by dx, यहाँ लिखा log y d by dx 3 cos 2x log 5x, ठीक है। अब देखिए Chain Rule लग जाएगा, y हमारा इनपुट है because x के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, हम किसके रिस्पेक्ट में कर रहे हैं x के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं। तो ये बात समझिएगा, d by dx of अगर log x करते हैं तो यहाँ पे क्या होता है d by d log x x होता है, फिर क्या होता है dx by dx, तो x का x के रिस्पेक्ट में 1 हो जाता है, ठीक है। तो इसलिए हम लोग इसको लिखते नहीं है। अब यहाँ पे y है तो y के लिए कैसे करेंगे, तो देखिए d by d log y, y input function है, हमने ये लिखा, फिर dy by dx। Okay, अब यहाँ पे इम्पोज करते हैं। ये देखिए ये हमारा क्या है फर्स्ट फंक्शन और ये सेकंड फंक्शन, प्रोडक्ट लगा है, अंदर Chain Rule लगेगा पर यहाँ पे प्रोडक्ट लगा है, पहले हम उसको देखते हैं, ठीक है। तो चलिए देखें क्या करते हैं इसमें। तो हमने 3 cos 2x लिखा, d by dx of log 5x plus log of 5x d by dx 3 cos 2x, मैंने ये लिखा। अब यहां देखिए log y का y के रिस्पेक्ट में क्या हो गया 1 बाय y, यहाँ पे dy by dx 3 cos 2x, इसको करेंगे तो देखिए यहाँ पे कैसे करते हैं इसको, कैसे चेन रूल लग रहा है, d by log 5x, 5x क्या है, इनपुट फंक्शन है इसके लिए, तो d of 5x, फिर d 5x by dx। Clear बात है, ये इस तरह से हो गया। यहाँ पे देखिए log 5x, okay, 3 क्या है, कोफिशिएंट है, 3 बाहर आ जाएगा, ठीक है। फिर ये इस पे इम्पोज हो जाएगा, 3 बाहर आ गया, हमने बाहर लिख लिया, d of cos 2x by d 2x, यहाँ पे इनपुट फंक्शन है, d of 2x by dx। Clear बात है बच्चों, बहुत ध्यान से समझिए इसको। 1 by y dy by dx, 3 cos 2x, ये क्या हो गया इनपुट फंक्शन, x मान लिया, क्या हो जाएगा 1 बाय x होता है, तो 1 बाय 5x हो गया यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे देखिए 5 बाहर आ जाएगा, x का x के रिस्पेक्ट में क्या हो जाएगा 1 हो जाएगा। 3 log 5x, इस 3 को मैंने आगे लिख लिया है। cos x का क्या होता है माइनस साइन x, तो input function sin 2x, 2 बाहर आ गया, x के रिस्पेक्ट में 1 हो गया। 1 by y dy by dx, ठीक है, 5 और 3 कितना हो गया 15, 15 cos 2x, denominator में 5x है, ठीक है। यहां देखिए 2 3 6, 6 log 5x, ये माइनस साइन था यहां आ गया log 5x sin 2x, ठीक है, ये हमारे पास आ रहा है इतना। अच्छा, फिर यहां से देखिए 5 3 15, dy by dx, y को हमने यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दिया है, क्या हो जाएगा 3 cos 2x by x minus 6 log 5x sin 2x। Okay, आप यहाँ पे लास्ट में y की वैल्यू रख सकते हैं, ठीक है, और यहाँ से 3 कॉमन ले सकते हैं चाहे तो, ठीक है। तो हमने इसको फाइनल आंसर के रूप में लिखा है कि dy by dx is equal to y की वैल्यू क्या है जो क्वेश्चन में हमारे पास 5x raise to the power 3 cos 2x, ठीक है, ये है। फिर ब्रैकेट में हमारे पास 3 cos 2x by x minus 6 log 5x sin 2x। Okay बच्चों, बहुत ध्यान से इसको देखिए, बहुत अच्छे से समझिए। आप 3 को वहां पे बहुत ध्यान से इसको देखिए, इस स्टेप को।
ओके, अच्छे से नोट करिए, फेयर आउट करिए इसको। Now students we see this type of question. यहाँ पे क्या दिया है आप देख रहे हैं, y की power x raise to the power x की पावर x, variable की पावर वेरिएबल और फिर वेरिएबल पावर में, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन में हम क्या करेंगे, एक बार लॉग इंप्लीमेंट करेंगे फिर दोबारा लॉग लेंगे, ठीक है। तो चलिए आप हम मिलकर इस क्वेश्चन को करते हैं, बहुत एक्साइटिंग है। देखिए कैसे करेंगे। हमने क्या किया, बोथ साइड लॉग लगाया, log y log x raise to the power x की पावर x। देखिए log y, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे पास क्या होगा, x raise to the power x log x, भाई क्या होता है log a, ये a हो गया और ये पूरा हमारा क्या हो गया, ये b हो गया। तो a to the power b होता है, b हमारा x raise to the power x log x आगे आ गया, ठीक है। फिर हम देख रहे हैं यहाँ पे x raise to the power x है, हम फिर क्या करेंगे, बोथ साइड लॉग इंप्लीमेंट करेंगे। हमने फिर से लॉग लिया, log of log y, फिर log x raise to the power x log x, ठीक है। बोथ साइड हमने लॉग लगा दिया। अब देखिए बहुत सिंपल चीज है, log log y, ठीक है, log a dot b क्या होता है, log a plus log b। तो हमने क्या किया यहाँ पे, log x raise to the power x plus log log of x, हमने ये किया। फिर इसको मैंने लिखा log log y a to the power, यहाँ पे क्या हो गया, x log x हो गया, इसको मैं x log x हो गया, log log x। Clear बात है, ये हमारे पास आ गया। अच्छा, अब मैं इसका डिफरेंशिएशन करता हूँ, सिंपल जैसे करते हैं, कुछ भी नहीं सोचना है हमें, ठीक है। तो देखिए d by dx of log log y, यहाँ पे d by dx of x log x plus log log x, ठीक है, ये हो गया। अच्छा, इंप्लीमेंट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखिएगा, कुछ बातों को समझिएगा। ये देखिए, ये log जो है आउटपुट फंक्शन है और ये जो log लिखा है ये इनपुट फंक्शन है इस log के लिए। इनपुट फंक्शन किसके लिए, इस log के लिए। ये चीज क्या है, इनपुट फंक्शन। फिर इस log के लिए ये y क्या है, इनपुट है, और इस y के लिए ये log क्या है, आउटपुट फंक्शन है, ठीक है। ठीक इसी तरीके से यहाँ भी हमारे पास Now ये इसके लिए इनपुट हो गया, ठीक है। यहाँ पे हम देखते हैं ये क्या है, f1 है, ये क्या है, f2 है, प्रोडक्ट ऑफ दो टू फंक्शंस, ठीक है। ये हमारा क्या है, आउटपुट फंक्शन है, ये अंदर वाला पूरा इनपुट है, और यहाँ पे इस लॉग के लिए ये x क्या है, इनपुट, और वैसे ये आउटपुट है। अब एक चेन रूल लगाते हैं, बहुत सिंपल है, d by d log log y, हमने ये लिखा log of log y, यहाँ लिखा log y, ठीक है। अब हम किसको करेंगे, log y को, d of log y d y, ठीक है, ये किया। फिर dy by dx, फिर y को भी तो करेंगे, यहाँ पे log का इनपुट फंक्शन y है। अब देखिए इसके आगे d by dx x log x, यहाँ पे देखिए d by dx log log of x, ये हमने किया, ठीक है। फिर इसको करते हैं, log x क्या हो जाएगा, 1 बाई x, यहाँ पे log log x का क्या होता है, 1 बाई x, यानी 1 बाय log y हो जाएगा, log y का 1 बाय y हो जाएगा, dy by dx हो गया। यहाँ पे x लिया, d by dx of log x plus log x dx by dx, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए d by log log x, यहाँ पे d of log x, ठीक है। फिर यहाँ पे d of log x by dx, फिर x का x के रिस्पेक्ट में, ठीक है, लिखते नहीं हम लोग पर होता है, ठीक है। ये चीज हो गई हमारी यहाँ पे, इतना समझ में आ गया, ये प्रोडक्ट लगाया। अब इसको हम सॉल्व करते हैं तो ये क्या हो गया, 1 अपॉन लॉग y, ठीक है, और ये y को हमने इधर लिख दिया, आगे लिख दिया यहाँ पे dy by dx हो गया, ठीक है। फिर x into 1 by x हो गया प्लस log x हो गया, dx by dx 1 हो गया इंटू 1 हो गया, plus log x 1 upon log x हो गया into 1 by x, log x का क्या हो गया, 1 बाई x हो गया। यहाँ पे देखिए x से x cancel हो जाएगा, ठीक है, 1 upon y log y dy by dx 1 plus log x log x हो गया plus 1 upon x log x। ठीक है बच्चों, ये हो गया हमारे पास यहाँ पे, बिल्कुल समझ में आ रहा है आपको अच्छे से, ये चीज आ गई। अब इसको हम उधर ले जाएंगे, अरे क्या लिखेंगे, dy by dx y log y 1 plus log x plus 1 by x log x। Clear है। यहाँ देखिए dy by dx y की जगह क्वेश्चन में y की वैल्यू दी है, ठीक है, इसको रखा x raise to the power x raise to the power x, ठीक है, log y x raise to the power x raise to the power x 1 plus log x plus 1 x log x। Clear बात है। ये हमारे पास फाइनल आंसर है। बहुत ध्यान से एक एक चीज को समझिए, फिगर आउट करिए ताकि आपको हर चीज क्लियर हो जाए। ठीक है, नोट करिए।